अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहती हूँ recipecurries में मज़ेदार से ये पराठे जो कि लच्छेदार होंगे, मज़ेदार, क्रिस्पी, क्रंची और एकदम चटपटे। तो उसके लिए सबसे पहले आपने आटा गूंदना है और आटा गूंदने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए, आपने ले लेना है मैदा। मैदा एक कप भरकर आप ले लीजिएगा मैदे का। अगर अगर मैदा नहीं यूज़ करें तो आप इसकी जगह गंदम का आटा भी यूज़ कर सकते हैं जो नॉर्मल आपके घर में आता है। उसके बाद आपने इसके अंदर शामिल कर देना है वन टीस्पून भरकर नमक का। नमक चला जाएगा इसके अंदर। उसके बाद आपने इसको गूंदना स्टार्ट करना है। अच्छा, इसको आटा जो है, जो आटा गूंदा जाता है पराठे के लिए वो थोड़ा डिफरेंट होता है। घर के लिए जो आटा गूंदा जाता है नॉर्मल आटा जो रोटी के लिए बनाने के लिए, वो आप थोड़ा सा जो है उसको थोड़ा सॉफ्ट रखते हैं। लेकिन जो पराठे के लिए बेला जाएगा उसको आपने जो है वो थोड़ा सा हार्ड रखना है, लेकिन उसके अंदर जो है वो थोड़ी सी सॉफ्टनेस होनी चाहिए, थोड़ी सी लचक होनी चाहिए, इलास्टिसिटी होनी चाहिए, स्ट्रेचेबल होना चाहिए। यानी आप जो है उसको बेलें तो आपको जो है वो उसके अंदर स्ट्रेचेबिलिटी नज़र आनी चाहिए। इसकी वजह ये है कि आप ज़्यादा देर तक इसको गूंदेंगे, बहुत अच्छे से गूंदेंगे, क्लैरिटी होनी चाहिए आपकी डो के अंदर। जब तक ज़्यादा देर तक नहीं गूंदते हैं उसकी वजह से ये होता है कि आपकी डो जो होती है वो स्मूथ नहीं होती है। इस तरह से जैसे ये देख सकते हैं कितना मैंने इसको गूंदा है, इसकी वजह से जो है वो स्मूथनेस भी आई है और क्लियर भी है। इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाकर या घी लगाकर इसको फिर आपने कवर करके छोड़ना है। रेस्ट देंगे तभी आपके अच्छे पराठे बनेंगे। फिर उसके बाद थर्टी मिनट्स का रेस्ट देना है। थर्टी मिनट्स भी दे सकते हैं, एक घंटा भी दे सकते हैं। अगर ढीला हो जाए तो आप इसे फ्रिज में रखेंगे तो फ्रिज में रखने से ये होता है कि ये थोड़ा हार्ड हो जाएगा। उसके बाद आपने जो है खुश्क आटा लेना है, ठीक है, और पेड़ा बनाकर उस पर अच्छे से दोनों तरफ से लगाना है आटे को। अच्छा, आटे को अच्छे से लगाएंगे। कुछ लोगों का जो है साइडों से जो है वो बिल्कुल जो है फट जाता है या किनारों से फटने के बाद उसके अलावा जो फिलिंग जो है वो बाहर आ जाती है। उसकी वजह ये होती है कि पहले आपने जो है एजिस को इस तरह से राउंड घुमाते हुए पिन व्हील की तरह आपने घुमाते हुए इस तरह से पहले थोड़े बारीक कर लेने हैं और सारा आटा मिड में इकट्ठा कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद हल्के हाथों से प्रेस करके इसको ये दे सकते हैं इक्वली जो है आपने इस तरह से शेप दे देनी है। उसके बाद अच्छे से जब खुश्क आटा लगा लेंगे दोनों साइड पर, फिर आपने इसको बेलना स्टार्ट करना है। बेलते वक्त ये ध्यान रखना है कि आपने जो किनारे हैं, किनारों पे बेलन को ज़्यादा थोड़ा चलाना है और मिड में आटा इकट्ठा होना चाहिए, लेकिन आपका मिड वाला जो पार्ट है वो मोटा नहीं होना चाहिए। इस बस सिर्फ ये होना चाहिए कि जो किनारे हैं उस पर थोड़ा ज़्यादा आप स्ट्रेस देंगे, यानी ज़्यादा बेलन को घुमाएंगे एज़ कंपेयर टू आप मिड में, सेंटर में। उसके बाद इतना सा बस आपने इसको बेलना है। उसके फिलिंग बता देती हूँ जो इसके अंदर जाएगी। आपने ले लेना है दो अदद आलू, उनको छिलका उतार लीजिएगा, ठीक है। बॉयल करना है आपने, नमक डालकर बॉयल कर लीजिएगा। नमक डालकर बॉयल करने की रीज़न ये होती है कि इसके अंदर टेस्ट आ जाता है। सो आपने इसके अंदर जो है वो नमक डालकर बॉयल किया, उसके बाद छिलका उतारा, उसको ठंडा किया, ठंडा करके फिर इसको अच्छे से आपने मैश करना है। ठंडा करने की वजह ये होती है कि आप अगर गर्म आलू जो है वो पराठों के अंदर डाल देंगे तो उसके अंदर क्या होता है कि स्टीम बनेगी, स्टीम से ये सौगी हो जाएंगे आपके पराठे और आपके बिल्कुल ही गीलापन आ जाता है ना, उसकी वजह से जो बिल्कुल एकदम जो है बिल्कुल हलवे की तरह हो जाएगा आपका बैटर नहीं होना चाहिए। इसलिए आपने जो है इसे थोड़ा मोटे मोटा जो है वो आपने जो है इससे थोड़े से रखने चंक्स इसके अंदर जब मैश करेंगे। उसके बाद आपने इसके अंदर थोड़ा सा प्याज ऐड करना है। प्याज आप चॉप्ड फाइनली किया हुआ और पानी इसका थोड़ा सा स्क्वीज़ कर लीजिएगा हाथों से दबाकर। साथ में ही आपने इसके अंदर फ्रेश वाली यानी धनिया चॉप डाल दी, डंडियाँ इसकी उतार लीजिएगा। उसके बाद आपने जो है चार से पाँच लेनी है हरी मिर्चें, बीज निकालना चाहते हैं अगर ज़्यादा तेज़ हैं, तेज़ वाली तो आगे तो आपने इसके अंदर से बीज निकाल देने हैं, नहीं तो आप जो है इस तरह से फाइनली चॉप करके इसके अंदर हरी मिर्चें डाल देंगे। थोड़ी सा ज़्यादा चटपटा रखने के लिए हरी मिर्चों का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे और मिर्च का भी। सो आपने जो है इसके अंदर कुटी हुई लाल मिर्च वन टीस्पून, लाल मिर्ची का पाउडर भी वन टीस्पून इसके अंदर शामिल कर लेना है। और जो है इसके साथ ही अगर कम आप मिर्चें खाना पसंद करते हैं तो मिर्चें कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है, इसके अंदर ऐड करना है नमक। अच्छा, नमक जो है इसके अंदर जाएगा वन टीस्पून भरकर। और उसके बाद आपने क्या करना है, इसके अंदर नमक ऐड करने के बाद इस सारे मसाले के अंदर एक और चीज़ ऐड करनी है, वो है खुश्क धनिया राउंड जो होता है ना, ठीक है, उसको थोड़ा सा रोस्ट करके भी डाल सकते हैं और वैसे भी डाल सकते हैं। सो आपने इसके अंदर जी वन टेबल स्पून भरकर डाल डाल देना है खुश्क धनिया। उसके साथ ही थोड़ी सी जाएगी अजवाइन। अच्छा, अजवाइन जाएगी इसके अंदर दो से तीन चुटकी। साथ में आपने इसके अंदर कलौंजी ऐड करनी है, एक चुटकी कलौंजी की भी ऐड कर दीजिएगा और उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और जो अजवाइन है वो आपके लिए वैसे मैदे के लिए बहुत अच्छी होती है। उसके बाद आपने इसके अंदर ऐड कर देना है धोकर आपने अनारदाना, ठीक है, बहुत अच्छा खट्टा पानी इसके अंदर आएगा तो एक चम्मच भरकर इसके अंदर अनारदाना जो है वो भी शामिल कर दीजिएगा। और इसके बाद आपने इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। सारी फिलिंग को अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मसाला जो है वो अच्छे से आलूओं के अंदर चला जाए। अच्छा, आलू जो है मैंने आपको बताया, ये देख सकते हैं आपको नज़र आ रहा है थोड़ा मोटा मोटा है, बिल्कुल बारीक मैंने इसको मैश नहीं किया है। इसी वजह से पराठे आपके बिल्कुल मज़ेदार जैसे रेस्टोरेंट्स के होते हैं ना वैसे बनेंगे। फिलिंग रेडी हो गई थी। उसके बाद आपने जो पेड़ा बेल के रखा ना उस पर इस तरह से ये देख सकते हैं पेड़ा अभी तक हार्ड है। इसकी वजह ये है कि मैंने आटा बहुत अच्छे से गूंदा है। उसके बाद जो आटे में आपको जो क्लैरिटी नज़र आ रही है ना डो में, वो इसी वजह से कि बहुत अच्छे से इसको बेला भी गया। उसके बाद इसको बहुत अच्छे से जो है वो इसकी जो है वो डो को गूंदा भी गया। उसके बाद इसके अंदर फिलिंग रख के अच्छे से राउंड घुमा कर इसको सेट कर लेना है और इस तरह से पेड़ा बना लेना है। पेड़ा बड़े साइज़ का बना है क्यों? क्योंकि इसके अंदर फिलिंग ऐड हुई है। फिर अब आपने हल्के हाथों से बिल्कुल ज़ोर नहीं लगाना है, क्यों? क्योंकि फिलिंग बाहर नहीं आएगी। क्यों? क्यों? क्योंकि आपने जो है पहले साइडों पर किनारों पे जो है अपने थोड़ा सा घुमाते हुए इस तरह से ये देख सकते हैं, किनारों पे पहले मैं घुमा रही हूँ बेलन को ताकि किनारे पतले हो जाएं, ताकि किनारों पे जो है वो थोड़ी सी मोटाई नहीं रखनी है हमने। सो आपने इस तरह से बेलते हुए देख सकते हैं अच्छे से जो है वो आपने किनारों पर और मिड में इस तरह से अच्छे से घुमा कर आपने इसको जी बेल लेना है। अच्छे से बेल लेंगे। उसके बाद आपने क्या करना है, पहले से तवा गरम कर लें, पैन गरम कर लें, उस पर जो है आपने डाल देना है डायरेक्टली इन पराठों को। अच्छा जी, पराठों को डालना है डायरेक्टली डालकर इसको आपने जो है वो इस पर अभी अभी फ़ौरन से आपने इस पर घी या तेल वगैरह नहीं डालना है। आपने सिंपली दोनों तरफ से अच्छे से सेक लीजिएगा। क्रिस्पी क्रंची बनाने के लिए यही टिप है कि सबसे पहले आप इसे दोनों तरफ से अच्छे से सेकें। जब अच्छे से दोनों तरफ से सेके जाएंगे तब आपने इसके ऊपर डालना है घी को।
घी या बटर डालिएगा, तेल से ज़्यादा आप घी और बटर का इस्तेमाल करेंगे ज़्यादा मज़ेदार से पराठे बनते हैं। तो भर भर कर डालें इस पर घी, और क्यों? क्योंकि आलू जो है वो आलू का पराठा है तो पराठे में ज़्यादा घी तो जाएगा ही। सो अब आपने जो है एक तरफ से अच्छे से इसको क्रिस्पी होने देना है, फिर इसकी साइड टर्न कर लेनी दूसरी तरफ से, दोनों तरफ से अच्छे से सेक कर इसको उतार लेंगे। नेक्स्ट वाला फिर डालेंगे, वो भी इसी तरह से। फिर ये देख सकते हैं फूल रहा है, फूलने की वजह ये है कि फिलिंग ऑलरेडी इसके अंदर तो है ही, लेकिन उसके बावजूद फूलने की वजह ये है कि इसको बहुत अच्छे से जो है वो टेक्निक से बेला है मैंने इसको। सो अब आपने जो है इसी टेक्निक से बेलना है, किनारों से देख सकते हैं ना किनारे फटे हैं ना फिलिंग बाहर आई है, मज़ेदार सा बिल्कुल एंड तक फिलिंग। हालांकि मैंने बिल्कुल इसको जो है फिलिंग को एंड तक लेकर गई थी बेलन से बेल कर। सो अब आपने जो है इसी तरह से इसे ग्रीन चटनी के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। तो मज़ेदार से पराठे रेडी हैं। रेसिपी को देखते हुए यहाँ तक आ गए हैं तो रेसिपी के चैनल को Subscribe, video को Like और Share ज़रूर करना है और इन पराठों को आपने ज़रूर ट्राई करना है। अभी मैं आपको इसको तोड़ कर यानी इसको जो है खोल कर दिखाती हूँ कि इसकी फिलिंग किस तरह से जो है वो है इसके अंदर और कितने क्रिस्पी क्रंची बने हैं। सो जी गाइस, अब आपने इसे क्रिस्पी क्रंची होने के लिए इसको जो है हल्की आंच पर आपने इसको दोनों साइडों से सेक कर उसके बाद तलना है। ये देख सकते हैं फीलिंग एंड तक है लेकिन बाहर भी नहीं आई और फीलिंग ऐसे लग रहा है जैसे डबल लेयरिंग की गई, हालांकि ये सिंगल लेयर का पराठा है। और इस तरह से मज़ेदार यमी सा पराठा आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा कमेंट सेक्शन में अपना ख्याल रखिएगा। Till then next video, take care.